पिछला साल था 2012, बहुत सारी अच्छी कडवी आदेन लेकर की चला गया और आज उसका अनतिम दिन है, 31 दिसंबर, कल से नया साल चालू होता है मैं आज दक्षिन भारत के कोयम तूर शेत्र में बैठा हूँ और आज शाम तक मैं हरिद्वार पहुंचाऊंगा कल से अर्थाथ एक जनवरी से 2013 हमारे कलेंडर जाएंगे हमारा पूरा के पूरा सोचने का तरीका बदल जाएगा माह जनवरी का आजाएगा भारती संस्कती में हम लोग नया संवस्तर से मानते हैं दक्षण भारत में जहां मैं बेठा हूँ में पॉंगल से मानते हैं और नया वर्ष उगड़ी करके होता है उगड़ी, वो नया सम्वस्षर वहा से मानते हैं कई तरही की अपनियां परंपरह इंपरहें, कई तरही परंपरहuyorsun इसे में यह जो नए वर्ष के शुरुवात हो रही है कि सब के लिए मंगल मैं हो 2013 सब के लिए शुब हो जुल्विश लेकर के आए जो इस साले से घटना करम घटे जिनसे कि हमारा सब का हरदय दुखी हुआ हम सब को ऐसा लगा कि ऐसा नहीं होना चाहिए था इस सब समाज में नारी के पती जो एक दश्टिकों विक्सित हुआ और उसके वारे में जो अवेरनेस पैदा हुई जागरती पैदा हुए उससे लोगों को लग रहा है कि आने वाले समय में ये जागरती और भी अच्छा एक रूतनता लाईगी और एक नए उत्सा का संचार करेगी कि हम सब भाद में ठंडक का महीना है भावत ज्यादा ठंड पड़ती है थोड़े दिन बात हमन्त की ठिटोरन चली जाती है और वसंत आ जाता है वसंत का आना ये थोड़ा सा उल्लास रक्ष्वनस्पतियों में पुश्पों में प्रकृती में नवीनता आ जाती है पूरा उमंगे ह इसा ही हमारे जीवन में हर दिन एक नया साल आए हर दिन हम ये उम्मीद करें कि पॉजटिव रहेंगे उत्साहवादी रहेंगे और हमेशा उचा सोचेंगे कभी नीचे नीज देखेंगे तो हर विक्ति प्रसंद रह सकता हर विक्ति खुश रह सकता है सबके लिए आपके लिए जितने भी आपके साथ ही है उनके लिए आपके परिवार के लिए आपके घर में आपके बच्चों के लिए सबके लिए मंगल मैं हो ऐसी में गैति परिवार के और से मंगल कामना करता हूँ